दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। दोस्तों साल 1975 में एक फिल्म आई थी दीवार। इस फिल्म ने एक लड़के को सुपरस्टार बनाने की भूमिका लिखी थी। इस फिल्म ने इंडस्ट्री को एक नया सुपरस्टार दिया था और इसी फिल्म ने सलीम जावेद की राइटर जोड़ी को मुश्किलों से उबारा था। जब बनी थी ये फिल्म तब एक बहुत बड़ी हिट थी। दोस्तों 24 जनवरी साल 1975 को रिलीज हुई थी ये फिल्म और साल 1975 की चौथी सबसे बड़ी कमाई करने वाली फिल्म थी ये। शोले, जय संतोषी मां, सन्यासी के बाद दीवार का ही नाम आता है और दीवार फिल्म से अमिताभ बच्चन कितने बड़े सुपरस्टार बन गए थे ये हम सभी जानते हैं। डायरेक्टर थे इस फिल्म के यश चोपड़ा और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को गुलशन राय ने। और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर साढ़े चार करोड़ रुपए की, तकरीबन चार करोड़ तीस लाख रुपए के आसपास का इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी सुपरहिट साबित हुई थी और पूरे वर्ल्ड वाइड इस फिल्म ने तकरीबन साढ़े सात करोड़ रुपए की कमाई की थी। लेकिन दोस्तों आज एक ऐसा किस्सा आपको बताने वाला हूं कि ऐसा क्या हुआ था कि राजेश खन्ना को इस फिल्म से रातों रात बाहर निकलवा दिया था और किसने बाहर निकलवाया था इस फिल्म, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं, बस आप सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दिए। दोस्तों हुआ कुछ यूं था कि अमिताभ बच्चन से पहले इस फिल्म को राजेश खन्ना को ऑफर किया गया था, क्योंकि दीवार फिल्म के निर्माताओं को लग रहा था कि विजय की भूमिका के लिए राजेश खन्ना एकदम सही होंगे। लेकिन जाने माने लेखक सलीम खान और जावेद अख्तर ने राजेश खन्ना को फिल्म में ना लेने की कसम खा रखी थी, क्योंकि इससे पहले ही राजेश खन्ना और सलीम जावेद में किसी बात को लेकर मनमुटाव चल रहा था और सलीम जावेद बिल्कुल नहीं चाहते थे कि राजेश खन्ना दीवार फिल्म में काम करे। अब सलीम जावेद ने फिल्म के निर्माताओं को कहा कि आप दीवार फिल्म के लिए अमिताभ बच्चन को ले लीजिए, लेकिन फिल्म के निर्माता को लग रहा था कि राजेश खन्ना ही इसके लिए सही होंगे। अब इसके लिए दीवार फिल्म के निर्देशक यश चोपड़ा ने अपने घर पर ही फिल्म से जुड़े कुछ लोगों को बुलाकर ये बात बताई और वहां पर सलीम जावेद भी मौजूद थे। अब सलीम जावेद ने यश चोपड़ा से यहां तक कह दिया कि अगर वो इस फिल्म में राजेश खन्ना को लेते हैं तो फिल्म नहीं बनेगी। सलीम खान और जावेद अख्तर बार-बार अमिताभ बच्चन का समर्थन कर रहे थे और फिर बाद में सलीम जावेद के कहने पर दीवार फिल्म में अमिताभ बच्चन को लिया गया। और फिल्म जब बनकर तैयार हुई और बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई तो सलीम जावेद ने कहा कि अगर राजेश खन्ना इस फिल्म में होते तो ये फिल्म इतनी कमाई नहीं कर सकती थी। खैर अगर राजेश खन्ना और सलीम खान, अ, सलीम और जावेद के बीच सब कुछ ठीक होता तो ये फिल्म राजेश खन्ना के साथ बनाई जाती।
वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि अगर राजेश खन्ना इस फ़िल्म में होते तो क्या फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर वाकई कम कमाई करती या फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर उतनी बड़ी हिट नहीं बनती जितनी अमिताभ बच्चन के साथ बनी? क्योंकि रातों रात सलीम और जावेद ने अमिताभ बच्चन की जगह इस फ़िल्म में राजेश खन्ना को फ़िल्म से बाहर करवा दिया था। दोस्तों, आपकी इसमें क्या है अपनी राय? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।